Hello everyone, welcome to my channel CIPET Gyan. तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं CIPET की सैलरी के बारे में, क्योंकि किसी भी कोर्स को करने से पहले स्टूडेंट को सैलरी जानने की क्यूरियोसिटी रहती है और हो भी क्यों ना। तो सैलरी बताने से पहले आप लोगों को कुछ समझाना पड़ेगा, तो वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि वीडियो को स्किप करोगे तो कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। ओके, तो वीडियो को स्किप नहीं करना। तो देखिए CIPET में यहाँ पर दो टाइप्स के यहाँ पर प्रोग्राम होते हैं। तो बोले एक होता है डिप्लोमा प्रोग्राम एंड सेकंड की बात करें डिग्री प्रोग्राम। डिप्लोमा प्रोग्राम की बात करें like DPT, DPMT, PGT, PPT, CAD CAM. और डिग्री प्रोग्राम की बात करें P B tech, M tech, अलग अलग इसमें भी फील्ड होती हैं, बी टेक में भी। तो ये बेसिकली कोर्स होते हैं आपके degree programme and diploma programme में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको डिप्लोमा प्रोग्राम के बारे में बताने वाले हैं, डिप्लोमा प्रोग्राम की सैलरी के बारे में, DPT, DPMT and PGT PPT के बारे में, क्योंकि ये डिप्लोमा प्रोग्राम है। एंड डिग्री प्रोग्राम वाली वीडियो, यदि इस वीडियो पर रिस्पांस अच्छा रहता है तो नेक्स्ट वीडियो वीडियो हम डिग्री प्रोग्राम में जो B tech and M tech होती है इसकी सैलरी के बारे में भी आप लोगों को बता देंगे। लेकिन देखिए degree programme and diploma programme, यानी कि जैसे कि आप बी टेक कर रहे हैं तो ये डिग्री प्रोग्राम में आ जाएगा, बी टेक एक प्रकार की डिग्री है। एंड यदि आप P G T P P T या फिर D P T, D P M T कर रहे हैं तो ये डिप्लोमा प्रोग्राम में आपके कोर्स आ जाते हैं। दो तो CIPET में दोनों तरह के कोर्स हो सकते हैं, चाहे आप डिप्लोमा प्रोग्राम कर लें या फिर डिग्री प्रोग्राम कर लें वो। लेकिन देखिए degree programme and diploma programme दोनों की सैलरी में डिफरेंस रहेगा। क्लियर सी बात है, डिग्री प्रोग्राम में कुछ डिप्लोमा प्रोग्राम के कंपेयर में ज़्यादा ही रहेगी, क्योंकि ये डिग्री प्रोग्राम है। स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ, बाद में देखिए यदि आप अपने कंपनी आपको अच्छी मिल गई या फिर आपका एक्सपीरियंस अच्छा हो गया तो बराबर भी हो सकती है। लेकिन देखिए डिप्लोमा प्रोग्राम की सैलरी बताने से आपको यह समझना होगा कि फिक्स्ड सैलरी नहीं होती है। जैसे कि कोई भी गवर्नमेंट जॉब है तो उसमें जैसे आपने एक कोई एग्ज़ाम क्लियर कर लिया तो पहले से फिक्स्ड रहता है कि आपको इतना पे लेवल मिलेगा, तो ऐसा कोई फिक्स्ड नहीं होता है प्राइवेट जॉब में। ये आप लोगों को भी अच्छी तरीके से पता होगा। तो कोई भी सैलरी जैसे हम बताएंगे तो कोई भी फिक्स्ड नहीं होगी, वो अपनी अपनी कंपनी पर डिपेंड करेगी।
ठीक है।
लेकिन हाँ, ऑन एवरेज है वो इसी पर आपकी वेरी करेगी जो मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में, क्योंकि बहुत से मैंने जो हमसे जुड़े हुए हैं उनसे एक्सपीरियंस उनके पास है, कहीं ना कहीं जॉब कर रहे हैं, उनसे मैंने पूछा है, फिर मैं आपको ये बता रहा हूँ। एंड जो आप लोग भी जब देखेंगे आपको भी पता लग जाएगा कि हाँ यही रहने वाली है। लेकिन स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको देखने को मिलता है diploma programme and degree programme में। तो आप लोगों की जो सैलरी है वो दो ही स्टेजेस पर टिकी हुई है। मेन एक चीज़ है आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए और दूसरी आपके पास कंपनी। यदि आपकी कंपनी ठीक ठाक है तो कहीं ना कहीं आपकी सैलरी बहुत जल्दी इसमें इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है। और मोस्टली इसमें खेल सभी है वो आपका एक्सपीरियंस का है। तो सैलरी मोस्टली दो ही चीज़ों पर डिपेंड करेगी आपकी, एक वो है एक्सपीरियंस और दूसरी है कंपनी, आपकी कंपनी किस प्रकार की है। तो देखिए फिर भी स्टार्टिंग सैलरी की बात करें तो डिप्लोमा प्रोग्राम में आपको ट्वेल्व के टू फिफ्टीन के, ये एक बिल्कुल लोअर केस में बता रहा हूँ आपको, तीन स्टेजेस में मैं बेसिकली सैलरी आपको बताने वाला हूँ डिप्लोमा प्रोग्राम की, जो फ्रेशर की होगी ना कि एक्सपीरियंस की। एक्सपीरियंस की बात अलग हो जाती है, यानी कि जब आप कोर्स को कंप्लीट करेंगे मिनिमम सैलरी आपको इसी के बीच में देखने को मिलेगी। तो अलग-अलग कोर्स हैं, थोड़ा बहुत डिफरेंस रहेगा, तो इसीलिए मैं तीन स्टेज बताने वाला हूँ, आप लोग ध्यान से इस वीडियो को समझना। पहली यहाँ पर ट्वेल्व के टू फिफ्टीन के, यानी कि के का मतलब जिन स्टूडेंट को नहीं पता एक बार बता देता हूँ, क्योंकि सभी टर्म में के में ही यूज करने वाला हूँ इस वीडियो में। के का होगा वन थाउजेंड यानी कि एक हज़ार, तो के आप जहाँ पर भी मैं बोलूँगा उसको आप एक हज़ार कंसीडर करेंगे, यानी कि वन थाउजेंड। तो देखिए ट्वेल्व के टू फिफ्टीन की यानी कि बारह हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार, यहाँ पर ये एक लोअर केस हो गया, यानी कि मिनिमम इतना तो आपको मिलना ही मिलना है जब कोई भी आप डिप्लोमा प्रोग्राम करेंगे स्टार्टिंग में एज अ फ्रेशर के रूप में। इसके बाद सेकंड की बात करें फिफ्टीन के टू एटीन के, यानी कि पंद्रह के से लेकर अठारह के, पंद्रह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार, ये आपकी सेकंड केस में, यानी कि यदि आपने अच्छे से वहाँ पर पढ़ाई किया, फिर कुछ कंपनी आपका इंटरव्यू लेती है, वहाँ अच्छे से आपने क्लियर कर लिया, एचआर को खुश कर लिया, तो आपको इसके बीच में भी मिल सकती है
Fifteen K to eighteen K.
बस ये दो मेजर स्टेजेस हैं आपको यहीं पर मिलेगी। जो थर्ड वाला है वो ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चों के के लिए बताने जा रहा हूँ, कहीं ना कहीं वो यानी कि पढ़ने में वहाँ पर ज़्यादा ही अच्छे से उन्होंने सीखा जो भी पढ़ाया गया, और जो यहाँ पर सेमेस्टर एग्जाम होते हैं उनमें उनकी रैंक वगैरह सभी अच्छी आई, यानी कि टॉपर स्टूडेंट हैं। तो मैक्सिमम एटीन के टू ट्वेल्व के, या फिर बोल सकते हैं ट्वेल्व की जगह ट्वेंटी फाइव के, यानी कि पच्चीस के। तो ये थर्ड कंडीशन है। ये देखिए पच्चीस के से ज़्यादा आपको सैलरी नहीं मिलने वाली है CIPET में स्टार्टिंग में, चाहे फिर कोई भी यहाँ पर डिप्लोमा प्रोग्राम आपका क्यों ना हो, क्योंकि देखिए एक्सपीरियंस होता नहीं है स्टार्टिंग में, तो कोई भी कंपनी इससे ज़्यादा नहीं देगी। मैंने एक पच्चीस के ये बहुत ही यानी कि बोल सकते हैं लिमिट कर दिया, ये कुछ ही स्टूडेंट को मिल पाती है। स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ, बाद में बात नहीं कर रहा हूँ, बाद में तो आप चाहे कितनी भी कर लें वो अपने अब ऊपर ही डिपेंड करता है। लेकिन ये मैंने केसेस बता दिए जो एक्सपीरियंस मैंने आ, कहीं ना कहीं अदर जो कर रहे हैं उनसे मैंने लिया है, उसके अकॉर्डिंग बता दिया। अब लेकिन एक अब लेकिन जो मैंने आप लोगों को बताया वो है ये बहुत ही मैक्सिमम बोल दिया ट्वेंटी फाइव के, यानी कि लेकिन जो ऑन एवरेज रहेगी वो आप लोग इससे कंसीडर करेंगे। यहाँ पर आप लोग करेंगे पंद्रह के टू, यहाँ पर जो मैंने सेकंड वाला बताया एटीन के, इसके बीच में रहती है फ्रेशर की सैलरी। एंड जो बिल्कुल भी जैसे अच्छे नहीं होते हैं, बिल्कुल भी नंबर कम रहते हैं, या फिर कहीं ना कहीं कंपनी या चाहे इंडस्ट्री किसी वगैरह भेज दिया जाता है छोटी मोटी, तो इतना ट्वेल्व के टू फिफ्टीन के के बीच में भी उनकी रहती है मोस्टली स्टूडेंट की। एंड सेकंड पे यहीं पर वेरी करेगी आपकी फिफ्टीन के टू एटीन के। फिर अलग अलग यहाँ पर डिप्लोमा प्रोग्राम में अलग अलग वेरी करती है, थोड़ी pgd ppt की यहाँ पर भी वेरी कर सकती है, या फिर सेकंड वाले केस में भी यहाँ पर हो सकती है, यानी कि फिफ्टीन के टू एटीन के। लेकिन जो ऑन एवरेज है वो यही रहेगी और मैक्सिमम पच्चीस के से किसी को भी ज़्यादा मिलने वाली नहीं है। ऑन एवरेज आप क्या लेकर चल सकते हैं, यानी कि आप जब कंप्लीट करेंगे डिप्लोमा प्रोग्राम तो आपको सैलरी कितनी मिलेगी, तो मेजर यही है कि फिफ्टीन के टू एटीन के आपको यहाँ पर डिप्लोमा प्रोग्राम में सैलरी मिल जाएगी।
अब देखिए एक्सपीरियंस जब जब आपके पास होता रहेगा तो आपकी सैलरी भी बढ़ती रहेगी, तो वो अलग केस है। तो यहाँ पर मैक्सिमम भी मैंने पूछा था जो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस कर चुके हैं उनको अभी तक क्या सैलरी मिल रही है, तो वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए आई होप अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि स्टार्टिंग में सैलरी आपको कितनी मिलेगी। मैक्सिमम मैंने आपको बोल दिया पच्चीस के से ज़्यादा किसी भी स्टूडेंट को नहीं मिलेगी फ्रेशर में, ये मैंने बहुत ज़्यादा ही बोल दिया है। लेकिन जो आपकी सैलरी रहेगी फिफ्टीन के टू एटीन के रहेगी। अब यहाँ पर देखिए कुछ CIPET करके जो जॉब कर रहे हैं कहीं ना कहीं उनसे मैंने कांटेक्ट किया था सैलरी के डिस्कस करने के लिए, क्योंकि इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने तीन से चार जो कहीं ना कहीं CIPET करके जॉब कर रहे हैं उनसे मैंने पूछा, तो उनका आइडिया मैंने भी लिया। क्योंकि देखिए जिनको तीन से चार साल के एक्सपीरियंस है उन्होंने बताया, देखिए ऐसा भी होता है जैसे किसी की कंपनी इतना अच्छी नहीं होती है तो उनको कम भी मिलता है एक्सपीरियंस, भले ही ज़्यादा हो जाए, या फिर कोई अच्छी कंपनी में सेट हो चुके हैं तो उनको सैलरी में जल्दी इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है। तो देखिए तीन से चार एक्सपीरियंस में आराम से थर्टी के सैलरी बता रही थी कि अट्ठाईस से तीस हज़ार रुपये आपको मिल जाएगा तीन से चार साल एक्सपीरियंस के बाद। एंड जो कुछ एक दो लोग बहुत ही ओल्ड थे, यानी कि आठ से दस साल के एक्सपीरियंस, वो एवरेज बता रहे थे फिफ्टी के प्लस है, तो एग्जैक्ट तो नहीं बताई, तो फिफ्टी के प्लस एज्यूम कर सकते हैं, वही पचपन हज़ार तक समथिंग होगी, यानी कि आठ से दस साल को एक्सपीरियंस। और एक और थे आठ से दस, उन्होंने सिक्सटी फाइव बताई थी, यानी कि दस साल के एक्सपीरियंस था, दस बारह साल का आप लोग बोला था, लेकिन और सिक्सटी फाइव के उन्होंने बताई थी। तो यही रहती है ऑन एवरेज, यानी कि साठ सत्तर हज़ार आपको दस बारह साल बाद मिलने लगेंगे और कंपनी पर बहुत डिपेंड करेगा। तो बस दस बारह साल के बाद आप लोगों को पचास साठ हज़ार यानी कि फिफ्टी प्लस ही सैलरी आपकी आराम से हो जाएगी। यदि
पैसा ही पैसा होगा।
एक ये भी केस लेकर चलते हैं, और देखिए कोई मैं फिक्स नहीं बोल सकता हूँ कि सभी की हो जाएगी, क्योंकि वो आपकी नॉलेज पर डिपेंड करेगा जो आपने वहाँ पर किस प्रकार से अपना अच्छे से दे रहे हैं, यानी कि जो वहाँ पर भी कोई सिखाया जाता है आपको एक्सपीरियंस होने के बाद भी किस प्रकार करते हैं। क्योंकि जब आप कहीं ना कहीं कंपनी जो जिसमें काम किया उसका रिज्यूमे बनाते हैं, दूसरी कंपनी में जाते हैं डालते हैं और वहाँ पर थोड़ा छोटा मोटा इंटरव्यू होता है, आप किस प्रकार क्वालिफाई कर रहे हैं। कहीं कहीं किसकी कंपनी भी बहुत अच्छी होती है, उसमें आप पहुँच गए तो बोल सकते हैं आपकी अस्सी नब्बे हज़ार भी हो सकती है। तो वो अलग अलग केसेस हैं, लेकिन जो ऑन एवरेज होता है एक, एक ग्राफ था वो मैंने आप लोगों को समझा दिया है सैलरी के रिलेटेड। तो आई होप आपकी कोई भी क्वेरी नहीं बची होगी। कोई भी क्वेरी है तो आप लोग comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा तो आप लोग बताएंगे, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपके रिलेटिव में कोई ऐसा है जो CIPET कर चुका है, वो भी अपना, अपना पर्सनल एक्सपीरियंस हमारे चैनल पर शेयर करना चाहता है। मोस्टली क्या होगा, मैं यदि कोई है तो आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेल आईडी भी है या फिर या फिर फेसबुक पेज की अबाउट सेक्शन में लिंक है, वहाँ पर आप लोग फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पेज पर भी वहाँ से आप लोग मैसेज कर सकते हैं कि हमको अपना रिव्यू देना है, तो मैं आपको पर्सनली एक मैसेज करूँगा, आपको पाँच से छः मिनट का एक वीडियो बनाकर हमको भेजना है, तो मैं इस चैनल पर अपलोड कर दूंगा और उसकी हिंट्स मैं बता दूंगा आपको क्या बोलना है उस वीडियो में, क्या क्या बताना है, अपने बेसिकली अपने ही बारे में बताना है यदि आप CIPET करके जॉब कर रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं और स्टूडेंट को हेल्प हो, एक और राइट गाइडेंस मिल सके। तो आप लोग कोई भी है आपके रिलेटिव में उसको ये क्लिप इतनी या फिर इतना बोल के लास्ट में ये देख लेना, ऐसा कुछ बोल देना, यानी कि क्योंकि स्टार्टिंग में तो मैंने सैलरी डिस्कस की है, ये वाला पॉइंट जो भी आपके रिलेटिव है उन तक पहुंचा देना। ऐसा कोई भी है तो वो चैनल पर अपना रिव्यू शेयर कर सकता है, जिससे आपको भी आइडिया लगेगा। जितने अलग अलग प्रकार के अपना चैनल पर शेयर करेंगे रिव्यू तो आपको भी एक लगेगा कि क्या डिमांडिंग चल रहा है कंपनी में, तो क्या किस प्रकार हमको करना चाहिए, क्या एक्सपीरियंस लेना चाहिए, तो जिससे कि आपको भी फ्यूचर में हेल्प होगी। तो आप लोग ज़रूर शेयर करेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। आज के वीडियो में बस इतना ही।